हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आपके? Welcome to Zakas class 8। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आप ही के class 8 science NCERT text book के chapter number 2 microorganism friends and foe. इसका मीनिंग मैंने बताया था लेक्चर वीडियोस में, इसलिए बोलूंगा ये Exercise solution वाले वीडियो को देखने से पहले आप इसका लेक्चर वीडियोस जरूर देख लें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट सेक्शन या फिर आई बटन में दे दिया होगा, या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं class 8 science chapter number 2 microorganism friends and foe by Zakas class, आप सर्च कर सकते हो। तो लेक्चर वीडियोस जाओ, उसमें ये चैप्टर आपको पूरा डिटेल में क्लियर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे और इस चैप्टर से जुड़े सारे आपके जो doubts थे वो मिट जाएंगे और आप एग्जाम में इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आए तो आसानी से जवाब दे पाएंगे। तो चलो आपका टाइम वेस्ट ना करके आंसर करते हैं क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1 पे पहले हम आते हैं, microorganism can be seen with help of. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं पता है कि हम उस उन्हें खाली आंख से नहीं देख सकते, पर किससे देख सकते हैं? माइक्रोस्कोप से। तो माइक्रोस्कोप से ही उनका नाम माइक्रो ऑर्गेनिज्म पड़ा है, तुम बोल सकते हो। तो किससे हम देख सकेंगे? माइक्रोस्कोप से। Blue green algae fix dash directly from air to enhance fertility of soil. तो जो ब्लू ग्रीन अल्गे होता है वो क्या फिक्स करता है? सुनो, कुछ भी फिक्स करने की बात आई, बहुत लोग बोलेंगे यहाँ पे ब्लू ग्रीन अल्गे थोड़े ना नाइट्रोजन फिक्स करता है। हाँ, बुक में भी बस राइजोबियम का दिया है, पर यहाँ पे कुछ सॉइल से फिक्स करने की बात आ गई ना, तो हम क्या लिखेंगे? नाइट्रोजन लिखेंगे। एयर अगर कुछ फिक्स हो रहा है तो नाइट्रोजन, प्लांट से related. Alcohol is produced with help of, किसके हेल्प से होता है? ईस्ट की हेल्प से। किसके? ईस्ट की हेल्प से। Cholera is caused by bacteria. Cholera किससे होता है? बैक्टीरिया से। Clear? Let's move to question number 2। Before that pause the video and note the answer down. यहां पे हमें correct tick the correct answer, जो करेक्ट आंसर होगा वहां पे हम टिक लगाएंगे। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है, चलो टिक भी लगा देता हूं आपकी संतुष्टि के लिए। लेक्चर वीडियोस देखोगे ना तो इसके जवाब इतने आसानी से दोगे कि तुम सोच भी नहीं सकते। लेक्चर वीडियोस देखो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने लाइन बाय लाइन NCERT तुम्हारे बुक का एक लाइन भी नहीं छोड़ा, सब कुछ कवर किया है। जितने भी इंपॉर्टेंट चीज है, जो भी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी बहुत भी है, वो भी मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है। कहां पे? लेक्चर में। पहला क्वेश्चन क्या बोलता है? Yeast is used in production of. अभी हमने पढ़ा यार क्वेश्चन नंबर 1 में अल्कोहल प्रोडक्शन में ईस्ट हेल्प करता है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? अल्कोहल।
Question number B two का ही B, the following is an antibiotic. कौन सा एंटीबायोटिक है? स्ट्रेप्टोमाइसिन। हमने कौन कौन से एंटीबायोटिक के नाम पढ़े थे? पेनिसिलिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन और tetracycline. Clear? Let's move to question number C. Carrier of malaria causing protozoan is female Anopheles mosquito. हमने पढ़ा था मच्छर से होता है, कौन से? फीमेल एनोफिलिस। और डेंगू किससे होता है? फीमेल एडिस से। जिन जिन को पता था ये क्वेश्चन का आंसर, कोई भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपको पता है तो कमेंट में जरूर लिखें ताकि मुझे पता चले कि हमारे बच्चे समझदार हैं। नहीं समझदार हैं तो मैं आपको समझदार बना दूंगा। ये वीडियोस देखो, और मुझे पता है आप लोग समझदार हो यार, आपको बस कोई अच्छे से गाइड करने वाला नहीं है। जो मैं आप करने वाला हूं आपको अच्छे से गाइड करूंगा और आपके नंबर बढ़ाने वाला हूं। पहले से अच्छे आते थे और अच्छे आएंगे, नहीं आते थे अच्छे तो वीडियोस देखो, सारे वीडियोस आपके इन सब्जेक्ट में अच्छे नंबर आएंगे। Science, Math, English इस सेशन से पहले मैं अपलोड कर दूंगा और जब तक आप नाइन्थ में जाओगे ना आपका Sst भी अपलोड हो जाएगा। क्लियर? गर्मी की छुट्टी में Sst भी हम अपलोड कर देंगे आपके लिए, मैं पढ़ा दूंगा line by line. Most common carrier of communicable disease is, जो मोस्ट कॉमन कैरियर होता है किसका? कम्युनिकेबल डिजीज का, वो क्या होता है? मक्खी होता है, जिसको क्या बोलते हैं हम? बोले तो हाउस फ्लाई। रुको मुझे पेन ऑन करने दो। हाँ, हाउस फ्लाई, टिक लगा दिया। नेक्स्ट, ब्रेड और idli dough rises because of fermentation. और फर्मेंटेशन किसके वजह से होता है? ईस्ट की वजह से। तो growth of yeast cell answer होगा। Question number F, last question है, क्वेश्चन नंबर 2 का, नॉट ऑफ एक्सरसाइज, एक्सरसाइज का नहीं, क्वेश्चन नंबर 2 का लास्ट क्वेश्चन है। Process of conversion of sugar into alcohol is called fermentation. क्या बोलते हैं? फर्मेंटेशन। चलो तुम्हारे लिए टिक भी लगा देता हूं। Let's move to next question, that is question number 3। कलम मैच करना है, यहाँ पे मैच करें कलम, चलो मैच करता हूं। तो पहला बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से रिलेटेड क्या है यहाँ पे? बैक्टीरिया क्या करता है यहाँ पे? चलो मैं तुम्हें बता देता हूं कि क्या करता है। बैक्टीरिया का काम है कोलेरा। कोलेरा जो डिजीज है वो एक बैक्टीरिया की वजह से ही होता है। मैं लिखवाया भी था board में जब लेक्चर पढ़ा रहा था, आपने नहीं देखा तो नहीं पता चल रहा होगा, वरना याद आ गया होगा जैसे भी मैंने कोलेरा बोला। राइजोबियम क्या करता है? नाइट्रोजन को फिक्स करता है, फिक्स नाइट्रोजन। लैक्टोबैसिलस क्या बनाता है? दही, किससे? दूध से, तो सेटिंग कॉर्ड। और क्या है? ईस्ट। ईस्ट क्या करता है? बेकिंग ब्रेड। क्या है? बेकिंग ब्रेड। रुको थोड़ा, हाँ बेकिंग ब्रेड हो गया। अभी भी नंबर ये प्रोटोजोन, प्रोटोजोन का काम क्या है? कॉजिंग मलेरिया। तुम्हें पता है, मैंने बताया था ना प्रोटोजोआ, और उसका नाम क्या है मैंने ये भी बता दिया था तुम्हारे ज्ञान के लिए, प्लास्मोडियम बोलते हैं उसे, बुक में नहीं है, मैं अपने ज्ञान से अपना जो आइडिया है उससे बता रहा हूं। मैंने जो आज तक मैंने जो सीखा है वो भी मैं बता दे रहा हूं ताकि तुम्हें मजा आए पढ़ने में। प्रोटोजोआ मलेरिया कॉज करता है, वो जो स्पेसिफिक का नाम क्या है, प्लास्मोडियम है। ए वायरस, वायरस क्या करता है? वायरस एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं करता, कभी भी नहीं करेगा। क्या करेगा? एड्स कॉज करता है। ये पूरा सीधा का सीधा लग जाएगा। एंटीबॉडीज कौन प्रोड्यूस करता है? हमारा बॉडी, जब कोई फॉरेन ऑर्गेनिज्म या फिर डिजीज हमें होता है तो। जो वैक्सीन में हम पढ़े थे, वैक्सीन वाला भी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, वो भी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी है, तो आप लेक्चर जरूर देखना। क्वेश्चन नंबर 4, तो देखो इसको, इसको पहले नोट कर लो, अगर नहीं किया तो कर लो जल्दी। Question number 4, can microorganism be seen with naked eye? जो Microorganism है क्या हम उनको खाली आंख से देख सकते हैं? अगर नहीं तो how can they be seen? तो Microorganism को हम खाली आंख से नहीं देख सकते, हम इनको किन से देखेंगे? माइक्रोस्कोप से देखेंगे। क्लियर है आंसर? क्योंकि ये बहुत छोटे होते हैं इसलिए खाली आंख से नहीं दिखते हैं, पर माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। बस फंगस जो होता है, फंगस Microorganism को हम मैग्नीफाइंग ग्लास से भी देख सकते हैं। किससे? Magnifying glass. बाकी सबको मैग्नीफाइंग ग्लास से नहीं देख सकते, माइक्रोस्कोप से सबको देख सकते हैं। क्लियर है? देखो ये आंसर लिख दिया है मैंने। Let's move to question number 5। What are major groups of microorganism? मैंने बताया था 4 मेजर ग्रुप्स होते हैं। क्या क्या? एक तो बैक्टीरिया, एक तो बैक्टीरिया, दूसरा फंगाई, फंगी, फंगी हो गया या फिर फंजी बोलो, तीसरा क्या है प्रोटोजोआ, और चौथा क्या है आल्गी। प्रोटोजोआ और चौथा क्या है algae. Clear? Let's move to the answer section. Before I move to the next question, pause the video and note it down. Name the microorganism which can fix atmospheric nitrogen in soil. तो कौन सा Microorganism सॉइल में नाइट्रोजन फिक्स करता है? देखो बुक में एक नाम नहीं था पर यहाँ पे एक ज्यादा है। पहला तो राइजोबियम, ये तो बुक में था सर। हाँ, अभी एक नाम बोलूंगा जो बुक में नहीं था पर Exercise solution में तुम्हें पता चलेगा। और क्या है? क्लोस्ट्रीडियम। दो नाम चलो बता देता हूं एक्स्ट्रा, मैं अपने ज्ञान से ये सब चीजें बता देता हूं तुम्हें, मैंने जो जो पढ़ा है। क्लोस्ट्रीडियम और क्या एजोटोबैक्टर, ये दो नाम भी याद कर लो। जो याद इजीली, मुझे लगता है राइजोबियम ही इजीली याद होगा, क्लोस्ट्रीडियम भूल भी सकते हो, एजोटोबैक्टर तो याद कर लोगे, कर लो दो, तुम्हारे टीचर भी चौंक जाएंगे, बच्चे तुम्हें कहां से पता चला, ये तो बुक में नहीं थे बोल के। अगर तुम क्लास में जवाब दोगे तो कि एजोटोबैक्टर भी मैम, तो तुम्हारे मैम भी चौंक जाएंगे। सो, इसको पहले नोट कर लो before I move to question number 7। लंबा क्वेश्चन है क्योंकि हमें 10 लाइन लिखना है। किसके बारे में? Microorganism के जो हेल्पफुल, क्यों हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं। पहला वाला, चलो पहला पॉइंट से शुरू करते हैं। आप पॉइंट बना, क्या कर्ड बनाने में पहला एक पॉइंट हो गया। और क्या बनाता है? चीज बनाता है बैक्टीरिया, दो हो गया। चलो और क्या बनाएगा? अल्कोहल, शराब बनाता है। सर इसमें क्या फ़ायदा है? शराबियों को फ़ायदा है, शराब बेचने वाले को फ़ायदा है। और क्या है नेक्स्ट, क्या होगा? बेकरी प्रोडक्ट्स, जैसे ब्रेड, ब्रेड लिख देता हूँ या फिर बेकरी प्रोडक्ट लिख सकते हो तुम, ब्रेड। और क्या हो सकता है? चलो इसको यहाँ पे छिपा देते हैं। हाँ, ब्रेड हो गया। और क्या होगा? एंटीबायोटिक्स, मेडिसिन, एंटीबायोटिक्स। और क्या बनते हैं? चलो पांच हो गए। अब और क्या क्या बनेंगे? मैन्योर, मैन्योर। और फिर बनेगा वैक्सीन, वैक्सीन भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ही बनता है। और क्या, और क्या, और क्या, कितने करोगे सर बता दो ना आप ही। तो और दो पॉइंट्स जो हैं वो थोड़े लंबे लंबे होने वाले हैं, जैसे सॉइल फर्टिलिटी, सॉइल फर्टिलिटी। और सुनो, सॉइल फर्टिलिटी से और क्या एक पॉइंट आता है? Nitrogen fixation, nitrogen fixation. Sir दसवां पॉइंट भी बता ही दीजिए, इतना तो बता दिए। तो ये ऑर्गेनिज्म प्रोबायोटिक्स भी होते हैं, प्रोबायोटिक्स। क्लियर? दस पॉइंट, अभी लाइन भी लिख दिया है, देख लो, ये नोट कर लो। अगर तुम अपने मन से चाहो छोटे छोटे पॉइंट खुद से पॉइंट बना सकते हो तो ये नोट कर लो, अगर नहीं बना सकते तो ये उतार लो, उतार लो। मैंने पूरा दस लाइन अच्छे से अच्छे वर्ड भर के टाइप करके स्लाइड में रखा है, जिसको आप नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं। Write a short paragraph on harms caused by micro organism. पहले क्या बेनिफिट पड़े ऑफ हार्म। हार्म में क्या क्या आएगा? ये पैथोजेंस होते हैं तो हमें डिजीज देते हैं, किसको? ह्यूमन को, डिजीज इन ह्यूमन। प्लांट्स में भी डिजीज देते हैं, और क्या एनिमल में भी डिजीज देते हैं। और डिजीज में क्या क्या होता है जो मैंने बताया था वो सब आपको लिखना है, जैसे chicken pox, cough, polio, influenza, cold. किसके द्वारा होता है? वायरस के द्वारा। बैक्टीरिया कुछ कॉज करता है, कुछ कैटल्स में फुट और माउथ में होता है डिजीज, उसको बोलते हैं anthrax. Typhoid, TB bacteria cause करता है। और क्या होता है? फंगाई, रिंगवॉर्म डिजीज जो होता है वो फंजी कॉज करता है। डिसेंट्री, मलेरिया प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। मलेरिया और डिसेंट्री याद कर सकते हो। ये सब मैंने अच्छे से पूरा एक्सप्लेन किया था कहाँ पे, लेक्चर वीडियोस में, वो देख लोगे तो ये आंसर तुम अपने मन से लिख पाओगे बहुत अच्छे तरीके से।
देखो मैंने लिख भी दिया है पूरा एक पैराग्राफ, क्या दो पैराग्राफ लिख दिया है। चलो तुम जो चाहो वो उतार सकते हो, जो चाहो वो छोड़ सकते हो। मैंने सारा कुछ आंसर में दे दिया है, सारे मेन पॉइंट्स भी है। इतना जिसने लिख दिया उसके मार्क्स कटने के चांस ना के बराबर। कोई टीचर बोल भी नहीं पाएगा कि तूने ये पॉइंट नहीं लिखा, क्योंकि इसमें सारा पॉइंट कवर है। तो ये आप नोट कर लें। Question number 9, last question, what are antibiotics? Antibiotics क्या होते हैं? What precaution must be taken while taking antibiotics? Antibiotics are medicine जो कि मारते हैं या फिर ग्रोथ को बंद कर देते हैं। किसके? माइक्रोब्स को, जो डिजीज कॉज करते हैं, जो बीमार करते हैं हमें, वो वाले माइक्रोब्स को ये एंटीबायोटिक्स मार देते हैं। ये किससे मैन्युफैक्चर्ड होता है? स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो करके हम इसको मैन्युफैक्चर करते हैं। और इसका प्रिकॉशन हमें क्या लेना चाहिए, ये लेने से पहले आप डॉक्टर से सही कंसल्टेशन ले, वो जितना बोल रहे हैं, जितने दिन तक खाने के लिए बोल रहे हैं और क्वांटिटी खाने के बाद खाने से पहले बोल रहे हैं, वो हमें अच्छे से मानना चाहिए। कभी अपने मन से अगर एंटीबायोटिक्स ले लेंगे तो अननेसेसरीली हमारे जो यूजफुल बैक्टीरिया है हमारे बॉडी के अंदर जो हमें हेल्प करती है, वो मर के हमारी तबीयत भी बिगड़ सकती है। या फिर अगर उसके कोर्स में हम कुछ नेग्लेक्ट भी करते हैं तो उसमें भी हमारे बॉडी को हार्म पहुंच सकता है। जिसका आंसर मैंने लिख दिया है क्वेश्चन नंबर 9 का, आप वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। तो इसी के साथ तुम्हारा chapter number 2 class 8 science exercise solution होता है फिनिश। फिर से बोलूंगा ZAKAS चैनल में जाओ और इस बार एनुअल एग्जाम से पहले आपके science, Math, English के सारे chapter line by line explanation के लेक्चर वीडियोस, लेक्चर वीडियोस है जो है हमने बुक को अच्छे तरह से पढ़ाया है। उसके बाद क्या आएगा, Exercise solution का वीडियो। इसका लेक्चर वीडियो का लिंक मैंने description box, I button, comment section में दे दिया होगा। सबके चैप्टर में लिंक दे दिया गया है हमारे वीडियोस का, जिसको देख के आप quality content free of cost मिलेगा आपको। किस चैनल में? हमारे चैनल में। तो फॉलो अप हो जाओ, हम जो जो वीडियोस डाल रहे हैं आपके क्लास के उसको देखो, समझो, पढ़ो, बार बार पढ़ोगे अच्छा मार्क्स लाओगे, सब कुछ समझ में आएगा और आप एग्जाम में आसानी से सारे आंसर लिख भी पाओगे। तो इसी के साथ मैं लेता हूं तुमसे विदा, मिलते हैं अगले वीडियोस में। तब तक पढ़ते रहो, ZAKAS देखते रहो। जय हिंद, वंदे मातरम।